तो फाइनली बात करें जो Poco है वो जिंदा, काफ़ी ज़्यादा प्रमोशन स्टार्ट हो गया Poco का, मतलब पिछले कुछ दिनों से, मतलब कि उसका उसका जो Twitter अकाउंट है ना वो पहले से काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गया। मतलब इतना एक्टिव वो पहले नहीं था, और देखा तो कुछ ना कुछ नई पोस्ट कर रहा है और ये हिंट मिल रहा है कि आने वाले समय में हमें कुछ ना कुछ Poco की तरफ से देखने को मिल सकता है। वेल, एक उनका जो वीडियो जो उन्होंने कल रिलीज़ किया था ना, उसको देख के लगता है कि Poco आज कुछ अनाउंसमेंट करने वाली है। वैसे उन्होंने Poco फैंस के बारे में बताया और सीजन टू स्टार्ट हो रहा है और अलग अलग चीज़ें बता रहे हैं, लेकिन मैं आप लोगों को बता सकता हूँ कि Poco का जो अगला फ़ोन होगा ना वो शायद Poco एक्स टू हो सकता है, यानी कि Poco एफ टू का सक्सेसर, यानी कि Poco एफ वन की जगह Poco एफ टू नहीं आएगा, शायद ये कोई नई सीरीज़ है और टू शायद जो अगला फ़ोन है मतलब सेकंड फ़ोन है। ऑब्वियसली अगर बात करें, अगर सारी चीज़ें सही रही और जिस तरीके से Poco चल रहा है ना, मेरे ख्याल से फरवरी में या फिर मार्च में आपको Poco की तरफ से कोई न्यूज़ देखने को मिलेगी। और साल भर न्यूज़ सुनते तो कुछ ना कुछ तो मिलता ही रहेगा, मतलब कि देखते हैं कि Poco एक्स टू में क्या रहता है। वैसे एक और ख़ास रिपोर्ट सामने आई थी जो बी I S certification था, उसे देख के पता चलता है कि जो Poco है ना वो शायद Redmi K thirty को india के अंदर रीब्रांड करके Poco एक्स टू या फिर किसी और नाम से ला सकता है। बात ही हो गई, लेकिन देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है कि जो Poco है वो वापस आ गया, काफ़ी ज़्यादा नई नई चीज़ें कर रही है और उसका जो सीज़न टू है Poco का वो एग्जैक्टली स्टार्ट हो गया है। वैसे उनके वीडियो में भी एक जगह हिंट आपको अगर आप देखोगे ध्यान से तो आपको एक हिंट मिल सकता है, जहाँ पे शायद आपको देख के पता चल जाए कि अगला जो फ़ोन होने वाला है Poco की तरफ से वो शायद Poco एक्स टू हो सकता है। वेल अभी ये सिर्फ गैस है, लेकिन बहुत ही जल्दी आपको फ़ोन देखने को मिलेगा और सारी चीज़ें सही रही तो शायद Redmi K thirty हो सकता है। वेल, इसकी जगह पे एक और इंटरेस्टिंग न्यूज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि कल जो लॉन्च हुआ था इसका Snapdragon seven twenty G, Snapdragon six sixty two और Snapdragon four sixty processors का, इसके ऊपर कल एक मेन चैनल पे वीडियो आने वाला है, तो वो आप जरूर से चेकआउट कर लेंगे, आपको एग्जैक्टली सब पता चल जाएगा उसमें क्या है। लेकिन खास बात यह कि जो Snapdragon seven twenty G processor है ना, वो देखा जाए तो एक वैसा प्रोसेसर आपको देखने को मिलेगा जो कि पंद्रह हज़ार के नीचे आपको गेमिंग परफॉर्मेंस निकाल के देगा, यानी कि उसके अंदर आपको ninety hertz one twenty hertz refresh rate वाला फ़ोन भी देखने को मिलेगा उस प्रोसेसर पे चलता हुआ, और इन सब की कीमत पंद्रह हज़ार से कम होने वाली है। और ये ऑब्वियसली स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी से थोड़ा कम पावरफुल है, लेकिन ग्राफिक परफॉर्मेंस आपको लगभग सिमिलर देखने को मिलेगी शायद, क्योंकि दोनों के अंदर आपको Adreno six eighteen G P U देखने को मिल रहा है। तो जो ग्राफिक परफॉर्मेंस है वो तो बात हो गई, लेकिन ऑब्वियसली परफॉर्मेंस के मामले वाइज और जैसा मैंने बताया था कि एक मिड रेंज के अंदर या फिर एक बजट के अंदर आपको गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। और वहीं बात करें Snapdragon फोर सिक्सटी और Snapdragon सिक्स सिक्सटी टू की, तो मेरे को लगता है कि जो Snapdragon फोर सिक्सटी है ना वो दस हज़ार के नीचे जो फोन्स होते हैं ना उनके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा गेमिंग का एक्सपीरियंस देगा। वैसे अगर Qualcomm Snapdragon seven twenty G के बारे में बात करें तो खबरें कुछ ऐसी बता रही है कि शायद Xiaomi और Realme के बीच एक जंग सी लगी हुई है कि कौन सी कंपनी अपना पहला अब सेवन ट्वेंटी जी वाला फ़ोन लेके आती, क्योंकि माधव शेठ ने भी ट्वीट करके बोला है कि वो लेके आने वाले हैं। मनु कुमार जैन के ट्वीट से भी हिंट मिल रहा है कि स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी का कुछ ना कुछ तो होने वाला है। हो सकता है क्या पता रियलमी सिक्स प्रो में स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी देखने को मिल जाए, क्योंकि सात सौ दस आया था स्नैप रियलमी थ्री प्रो के अंदर, स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेल्व आया था रियलमी फाइव प्रो में, अब रियलमी सिक्स प्रो में स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी काफ़ी एक सही चॉइस बन जाती है मतलब रियलमी के लिए कि सेवन ट्वेंटी जी हो सकता है ये चीज़ देखने को मिल जाए। तो देख के लग रहा है कि जो जो पूरा मौसम है वो काफ़ी ज़्यादा गर्म हो गया, कंपनीज़ के बीच में लड़ाई चल रही है कि आखिर कौन सी कंपनी पहले और सबसे कम कीमत में फ़ोन लाती है स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी पे चलने वाला। ऑब्वियसली इन तीनों ही कंपनीज़ के जो फ़ोन आपको देखने को मिलेंगे। और मनु कुमार जैन के ट्वीट से तो ये हिंट भी मिला है कि Snapdragon seven sixty five G वाला प्रोसेसर का जो फ़ोन होगा वो india में आएगा, और थोड़ा स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव वाले फ़ोन के ऊपर भी काम कर रहा है जो शायद क्या पता poco की तरफ से देखने को मिल जाए। और तो और जो फाइव जी फ़ोन्स है ना वो भी काफ़ी कम प्राइस में india में पहले से ही लाने की प्लानिंग कर रही है इस बार Xiaomi। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। और वहीं बात करें Xiaomi, Samsung के और Realme के मार्केट शेयर के बारे में, तो एक काफ़ी अच्छी रिपोर्ट सामने आती है, यानी क्यू फोर, यानी कि अगर हम आखिरी क्वार्टर देखें टू थाउजेंड नाइनटीन का, तो ये पता चल रहा है कि जो Xiaomi है ना उसका मार्केट शेयर उनतीस पॉइंट नौ परसेंट हो गया, samsung का भी बढ़ के पच्चीस पॉइंट आठ परसेंट हो गया। इसके बाद थर्ड पोजीशन ले ली vivo ने जिसका मार्केट शेयर है टेन पॉइंट फाइव परसेंट और एट पॉइंट टू परसेंट हो गया Oppo का। लेकिन वहीं बात करें Realme की, तो Realme जहां सितंबर में उन्होंने ग्रोथ देखी थी ना, तो वहां डिक्लाइन देखने को मिला उन नवंबर और दिसंबर के बीच, और देखा जाए तो आठ परसेंट से भी कम हो चुका है इस बार Realme का, यानी कि Realme को एकदम से जंप मिली और एकदम से थोड़ा सा नीचे आ गई। तो लगता है कि Realme को थोड़ा बाउंस बैक करने की ज़रूरत है और वो कर ही रहे हैं, देखते हैं और एग्जैक्टली क्या रहता है। लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टफ देखने को मिला कि एकदम से Realme उठ गई, फिर एकदम से नीचे से आ गई काफ़ी, क्योंकि सितंबर में जो मार्केट शेयर था Realme का वो around sixteen point seven four percent था, और उसके बाद नवंबर में इनका नाइन पॉइंट थ्री परसेंट और दिसंबर में eight point two three percent. यानी कि जब जब वो अपने फ़ोन थोड़े महंगी प्राइस में लॉन्च कर रहे थे ना, उस समय उनका मार्केट शेयर डिक्रीज हो रहा था। तो मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि अब Realme को महंगे फ़ोन जो है ना उनके ऊपर तो फोकस करना ही चाहिए, इसके अलावा जो सस्ते फ़ोन है जिनकी कीमत दस हज़ार से नीचे उनके ऊपर थोड़ा और फोकस करना चाहिए और ज़्यादा क्वांटिटी में, या फिर उनमें और ज़्यादा अच्छी स्पेसिफिकेशन और ज़्यादा अच्छी वैल्यू फॉर मनी लानी चाहिए। शायद यही एक रीज़न हो सकता है कि आपको इस साल की शुरुआत में Realme five आई कुछ ज़्यादा ही जल्दी देखने को मिल गया। वेल, एक ये भी बात हो गई। लेकिन इसके बाद एक और ख़ास बात है कि कल Galaxy Note ten Lite का लॉन्च हो गया और india में उसकी कीमत है thirty eight thousand nine hundred ninety nine. देखा तो ठीक है, samsung के हिसाब से सही फ़ोन है, लेकिन मेरे को एक छोटी सी कमी लगी उसके अंदर आपको Exynos ninety eight ten processor देखने को मिल रहा है। अगर आप लोगों को नहीं पता तो जो Exynos ninety eight ten processor है ना, ये गैलेक्सी एस नाइन सीरीज़ में आता था और एस नाइन का प्रोसेसर था स्नैपड्रैगन एट फोर्टी फाइव से कम्पीट करता था।
और आज हम बात करें Snapdragon एट सिक्सटी फाइव की या फिर कम से कम Snapdragon eight fifty five plus की। लेकिन फिर भी देखा जाए तो जो उन्होंने टिल्ट जूम technology बनाई है नोट टेन लाइट में, वो एक अच्छी, और एस पेन का फीचर जो मिल रहा है, ये कुछ किलर चीज़ें हैं। तो ओवरऑल बात की जाए तो अगर हम samsung का ब्रांड देखें तो ऑब्वियसली ये फ़ोन खरीदने लायक है, लेकिन ओवरऑल बात करें तो मेरे को लगता है कि मार्केट में इससे अच्छा फ़ोन भी अवेलेबल है। Example one plus seven T ले लें, नाइन्टी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। थोड़े और कम पैसे देना चाहते हो तीस हज़ार रुपये तो आपको देखने को मिल सकता है Realme x to Pro। तो ऐसे देखा है तो काफ़ी अच्छे फोन्स मार्केट में अवेलेबल है। अब बात वही आती है कि अगर आपको ब्रांड वैल्यू चाहिए तो obviously Samsung Galaxy Note ten Lite के ऊपर जा सकते हो। स्पेसिफिकेशन थोड़ी सी कम दी है इन्होंने, कुछ चीज़ों में अच्छा किया तो कुछ चीज़ों में डाउनग्रेड किया ताकि जो फ़ोन की कीमत है वो चालीस हज़ार से कम ला सके। आ, इसके बाद बात करें अगर लोगों को एस टेन लाइट का इंतजार था तो ऑब्वियसली वो भी आने वाला है कुछ हफ्तों में, वो भी ऑफिशियली ऐसी लॉन्च हो जाएगा। Galaxy Note ten Lite launch हुआ है तो शायद इसी कीमत या फिर से थोड़ी सी कम कीमत में लॉन्च हो सकता है और उसके अंदर आपको Snapdragon एट फिफ्टी फाइव देखने को मिल जाएगा। तो कुछ कुछ स्पेसिफिकेशन, कुछ कुछ चीज़ें इन्होंने अलग रखी हैं, लेकिन वो भी आने वाला है। और इसी के बाद बात करें दुनिया के पहले होल पंच डिस्प्ले चौवालीस मेगापिक्सल वाले कैमरा की, यानी कि होल पंच के अंदर चौवालीस मेगापिक्सल का कैमरा, और वो हो सकता है Oppo का Reno three Pro। और ये जो फ़ोन है ना india में लॉन्च हो सकता है फरवरी में। वैसे देखा है तो Reno three Pro काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ोन होने वाला है, चौवालीस मेगापिक्सल काफ़ी बढ़िया चीज़ होने वाली है। और जो फ़ोन india में आएगा ना Oppo Reno three Pro, उसके अंदर शायद आपको फाइव जी देखने को नहीं मिलेगा। हो सकता है कि इसका जो ग्लोबल वर्जन है उसमें फाइव जी हो, लेकिन india में जो आएगा उसमें फाइव जी नहीं आएगा। और उसकी तो एक इमेज भी लीक कर दी थी मिस्टर हुज the boss ने, और वो देख के लगता है कि इसके अंदर आपको देखने को मिल सकता है डुअल होल पंच डिस्प्ले, जिसके अंदर आपको चौवालीस मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा। तो वो एक अनरिलीज्ड फोन है, देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या रहता है उसके अंदर। वैसे Oppo के फ़ोन के साथ शिकायत वही है यार, कलर ओएस कलर ओएस को थोड़ा और अच्छा कर दे, जैसे Realme you आई ने काफ़ी अच्छा करा। कलर ओएस धीरे धीरे अगर धीरे सुधारते रहे, अपडेट्स वगैरह देते रहे, स्पेशली Oppo Reno three की अगर प्राइसिंग अगर अच्छी कर दी तो मेरे को लगता है कि काफ़ी अच्छी चीज़ हो सकती है। इसके बाद बात करें तो vivo की तरफ से भी एक न्यूज़ है, वो ये है कि उनके जो iQOO जो ब्रांड का जो है ना फ़ोन्स, वो india में लॉन्च होने वाले हैं मार्च के अंदर। और vivo का जो iQOO है ये कंप्लीटली डिफरेंट रहेगा, यानी कि iQOO अलग है, vivo अलग रहेगा और iQOO अलग से काम करेगा। लेकिन जो iQOO का जो फ़ोन होगा ना वो आ सकता है Snapdragon एट सिक्सटी फाइव के साथ, यानी कि iQOO three के बारे में बात चल रही है, वो india में लॉन्च होगा और वो एक प्रॉपर फ्लैगशिप फ़ोन हो सकता है। अगर इन्हें थोड़ा मार्केट में अगर सही करना है तो अगर प्राइसिंग वगैरह सही कर दी तो काफ़ी ज़्यादा कमाल हो सकता है। और हो सकता है कि जो iQOO जो अपना फ़ोन लाने वाली है ना india में, ये डायरेक्टली सीधे अपने फाइव जी फ़ोन्स को ही लेकर आए india में, तो ये भी काफ़ी कमाल की बात होगी। और इसके साथ एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो Realme की जो स्मार्ट वॉच है ना वो ऑलरेडी इंडोनेशिया के सर्टिफिकेशन को उसने पास कर लिया है। अब देखा है तो काफ़ी ज़्यादा जल्दी हो सकता है जो स्मार्ट वॉच उसका जो लॉन्च है वो बहुत जल्दी हो सकता है, अगर इतनी जल्दी जल्दी सर्टिफिकेशन क्लियर कर रही है मतलब कि आप समझ के रखिए कि एक दो महीने के अंदर लॉन्च हो सकते हैं, यानी कि अभी तो जनवरी चल रहा है, फरवरी में देखा जाए तो फ़ोन्स भी बहुत ज़्यादा लॉन्च होने वाले हैं, एसेसरीज और स्मार्ट वॉचेस का भी ज़माना आने वाला है, यानी कि रियलमी रेडमी तो अपने फ़ोन्स को लाएंगे ही लाएंगी, गैलेक्सी की पूरी एस ट्वेंटी सीरीज़ जो है वो पूरी की पूरी आने वाली है, mi टेन आने वाला है, शायद poco की तरफ से कुछ फ़ोन्स आ जाएं, और तो और अब तो जो रियलमी की जो स्मार्ट वॉच है ना वो भी आपको देखने को मिल जाए। तो ये बात हो गई। और फाइनली आपको बता देना चाहता हूँ जो एक्सबॉक्स जो गेमिंग कंसोल है ना उसका जो पहला प्रोटोटाइप की जो इमेज है ना वो लीक हो गई इंटरनेट पर, और वो है एक पूरे बॉक्स जैसा आप देख सकते हो, पीछे की तरफ देख सकते हो क्या क्या आपको पोर्ट्स देखने को मिलेंगे। मतलब कि जो एक्सबॉक्स गेमिंग कंसोल है ना, इस बार क्या हो गया कि एक गेमिंग कंसोल से ज़्यादा वो एक जो कंप्यूटर का जो सी पी यू होता है ना, अपना टावर होता है, बिल्कुल वैसा ही देखने में लग रहा है, यानी कि proper computer assembled P C होता है ना, बिल्कुल वैसा ही बना दिया उसी फॉर्म फैक्टर में। और हो सकता है कि उसके अंदर हार्डवेयर भी वैसा ही यूज़ किया गया हो, और क्या पता सॉफ्टवेयर भी उन्होंने थोड़े विंडोज़ को ही मॉडिफाई करके डाला हो। वैसे वेट करते हो, कह रहे हैं कि ये अभी तक का सबसे ज़्यादा पावरफुल गेमिंग कंसोल हो सकता है, यानी कि प्ले स्टेशन फाइव से भी ज़्यादा पावरफुल होने वाला ही है। और ये जो डिज़ाइन जो लीक हुआ है ना बिल्कुल आपको ऐसा ही देखने को मिलेगा, और इसको लंबे में रखा जाएगा, मतलब लिटा के नहीं, थोड़ा खड़ा करके रखा जाएगा। देखते हैं कि एग्जैक्टली इसके अंदर क्या आता है। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि इसकी प्राइसिंग क्या रहती है, मतलब कि इतना पावरफुल कंसोल है और हो सकता है कि इसकी कीमत कुछ ज़्यादा ही हो, मतलब चालीस पचास हज़ार रुपये भी जा सकती है, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट का एक फ्लैगशिप ग्रेड का एक हाई एंड गेमिंग कंसोल है, तो सस्ता तो होने नहीं वाली ये चीज़। तो चलिए ये तो बात हो गई। अब बात करते हैं आप लोग कुछ कमेंट्स के बारे में। तो पहला कमेंट पूछा सौरभ भाई ने, पूछा क्या वन प्लस का ऑक्सीजन ओ एस रोम किसी दूसरे फ़ोन में चलाया जा सकता है, एग्जाम्पल रियलमी vivo. एक्चुअली मैं आपको बता सकता हूँ कि ऑक्सीजन ओ एस जो है ना उस वो एज it is directly नहीं चलेगा, काफ़ी सारी कस्टम रोम्स मार्केट में अवेलेबल है जो ऑक्सीजन ओ एस थीम्ड है या फिर ऑक्सीजन ओ एस को थोड़ा बहुत मॉडिफाई करके दूसरे फ़ोन्स के कंपेटेबल बनाया है, तो वो कस्टम रोम्स होती है ना वो अवेलेबल है। और अगर आप अपने फ़ोन में डालना चाहते हो तो ऑब्वियसली फ़ोन को ये अंदर फ्लैशिंग वगैरह करनी पड़ेगी, बूट लोडर अनलॉक करना पड़ेगा, जिससे आपकी फ़ोन की जो वारंटी वगैरह होती है ना वो जा सकती है। लेकिन एग्जैक्टली देखा है तो वो चीज़ पॉसिबल और दूसरे फ़ोन्स में इस चीज़ को डाला जा सकता है, लेकिन कई बार ये चीज़ें स्टेबल होती है, कई बार अच्छे से काम नहीं करती। अगर आपने पहले कभी कस्टम रोम डाली है तो आप जानते हो कि एग्जैक्टली क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। तो अगर आप इस बारे को मतलब और अगर आप फ्लैशिंग वगैरह नहीं जानते तो मैं सजेस्ट करूंगा कि अभी आप रहने दो, जैसा चला रहा हो वैसा चलाने दो। लेकिन अगर फ्लैशिंग वगैरह की नॉलेज है और उसके जो रिस्क साथ आते हैं अगर वो आप समझते हो तो ऑब्वियसली आप ये चीज़ कर सकते हैं। जुनैद भाई का सवाल है कि Samsung Galaxy S twenty series में पंच होल कैमरा छोटा होगा क्या या उसका सेंसर भी छोटा होगा और उसकी क्वालिटी कैसी रहेगी। एस ट्वेंटी सीरीज़ का जो कैमरे का जो होल पंच है ना उसका साइज़ कम होने वाला है, इवन उसके अंदर जो कैमरा सेंसर डाला जाएगा ना उसका साइज़ बड़ा होगा, यानी कि होल का साइज़ छोटा कर देंगे वो और अंदर सेंसर बड़ा होगा, यानी कि एस ट्वेंटी अल्ट्रा में फोर्टी मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा और Galaxy S twenty, S twenty plus में ट्वेल्व मेगापिक्सल होगा। और ऑब्वियसली जो सेल्फी क्वालिटी होगी वो इंप्रूव होने वाली as compare to S ten और एस टेन प्लस, और एस ट्वेंटी अल्ट्रा के अंदर तो आपको और ज़्यादा अच्छे फीचर देखने को मिलेंगे क्योंकि इसके अंदर फोर्टी फोर मेगापिक्सल कैमरा का यूज़ किया गया है। इसी के साथ ही एस ट्वेंटी और S twenty plus, S twenty ultra तीनों ही जो है ना वो सेल्फी में फोर के वीडियो सिक्सटी एफ पी एस में रिकॉर्ड करने के भी कैपेबल होंगे।
तो देखा तो काफ़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आपको एक अच्छी चीज़ देखने को मिल रही है। तो और ऑब्वियसली देखते हैं कि exactly Galaxy S twenty Ultra कब आता है, आपको क्या क्या चीज़ें नहीं देखने को मिलती हैं। वेल, तो अभी के शो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करना फॉर मोर ऑसम कंटेंट। अगर ऐसे ही आपका कोई सवाल लेना तो नीचे कमेंट सेक्शन खोला, आपको जो पूछना है पूछ सकते हो। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, जाने से पहले ऐसी लाल रंग का बटन होगा नीचे, तो उसे दबा के आप ग्रे करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Good bye.